क्रिकेट को मिला पहला डबल चेंपियन इंगलेंड ने पाकिस्तान को हरा कर दूसरी बार T20 वर्ल्ड कप जीता वंडे में भी विश्व भी जेता इंगलेंड क्रिकेट इतिहांस का पहली डबल वर्ल्ड चेंपियन बन गया इंगलेंड की टीम ने मेलवन किर्केट ग्राउन में रईवार को खेले गए फाइनल में पाकिस्तान को पांच विकेट से हरा कर दूसरी बार T20 वर्ल्ड कप का किताब जीतिया है इंगलेंड के नाम इस समय बन डे वर्ल्ड कप किताब भी है पहली बार किसी टीम के साथ एक बन डे और T20 दोनों का वर्ल्ड टाइटल है फाइनल में टॉस हार कर पहले बल्ले बाजिक करते हुए पाकिस्तान की टीम 20 ओबर में 8 विकेट खोकर S 137 रन ही बना सके जवाब में इंगलेंड ने 20 ओबर में 5 विकेट खोकर टारगेट हासिल कर लिया इंगलेंड के लिए सबसे ज़्यादा 52 रन नावाद बेन स्टॉक्स ने बनाए पाकिस्तान के लिए हारिस रॉस्ट ने 2 विकेट लिया साहिन सा अफरीदी ने पहले ओवन में ही एलेक्स हेल्स को एक रन बनाने के बाद क्लीन बोल कर दिया वहीं ही फिल सॉल्ड 9 बोल में 10 रन बनाकर हारिस रॉफ को बर आउट होने जोस बटलर की सुरुवात तो अच्छी मिली लेकिन वो 17 बोल में 26 रन बनाकर आउट हो गया हैरी ब्रॉफ बेस बोल में 23 रन बनाकर सादाप खान की बोल पर आउट होने उनका कैच साहिन अफरीदी ने लिया बेन स्ट्रोक्स और हैरी ब्रॉफ प्रीच पर मौजूद हैं पाकिस्तान के सान के लिए मस्दूद ने अब सबसे ज़्यादा 38 रन की पारी खेली उन्होंने 28 बॉल का सामना किया वहीं बावराजम के बल्ले से 28 बॉल में 32 रन निकाला इंगलेट के लिए सबसे ज़्यादा 3 डिकेट सेम करने के लिए वहीं आदिल रसीद को दो सफलता मिली चौथे ओवर में पाकिस्तान की ओर से पहली बाउंडरी आई क्रिस बॉक्स की बॉल पर मौमद रिजवान ने चखका लगाया इसके बाद वो 15 रन बनाने के बाद सेम करन की बॉल पर बॉल्ड हो गया मौमद हारिस भी फाइनल मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाएं और 12 बॉल में 8 रन बनाकर आउट हो गया बाबरा जम 18 बॉल पर 32 रन बनाकर आउट हुएं उन्हें आदिल रसीद ने बारवे ओबर पहली बॉल पर आउट किया रसीद ने ये ओबर मेडल डाला इससे पहले वाले ओबर में लिविंग स्टोन ने 16 रन दिये थे पूरे वर्ल्ड कप के में सांदार फॉर्म में चल रहें इप्तकार खान 6 बोल में 0 रन बनाकर आउट हुएं उनका विकेट बेन स्टोक्स ने लिया सान मसूत की अच्छी सुरुवात मेरे लेकिन वो इसे बड़ी पाड़ी में तबदीन नहीं कर पाएं 28 बोल पर 38 रन बनाकर सेम करन की बोल पर आउट हुएं बने रहें रखबरदान यूच के साथ